जय हिंद दोस्तों, आखिरकार वो घड़ी आ ही गई जिसका आप सभी को इंतज़ार था। मैं पहुंचने वाला हूं LOC Kashmir 15 अगस्त यानी कल। झंडा अपना लहराने के लिए तिरंगा सबसे ऊंचा वहीं लहराएगा, जैसा मैंने आपसे वादा किया था। गाड़ी हमारी हो गई है 1200 रुपये में, भाई हमें वहाँ तक छोड़ देंगे। तंगधार तिथवाल LOC का जो एरिया है, और परमिशन भी हमें मिल गई है जाने की। तो अब तो हम निकल रहे हैं, यहाँ से कुछ 90 किलोमीटर आगे रास्ता है। होपफुली पहाड़ी इलाके से हम सही सलामत पहुँच जाएंगे। कल 15 अगस्त पे आपको पहली किरण पे झंडा लहराता हुआ तिरंगा हमारा सबसे ऊंचा वहीं नज़र आएगा। शुरुआत हमने kanyakumari से की थी, फिर कोची, बैंगलोर, गोवा, मुंबई, अहमदाबाद, इंदौर, जयपुर, दिल्ली, चंडीगढ़, अमृतसर, श्रीनगर, और अब हम जा रहे हैं LOC के इलाके में जहां तिरंगा हम लहराने वाले हैं। और आप तक सारे नज़ारे लगातार हर एपिसोड में पहुंचाए हैं, क्योंकि एम यही था कि army central welfare fund के लिए जो 10 लाख रुपए हमें रेज करने थे वो पूरा हो जाए, और आप तक जो हमारे जवान हमारे लिए रक्षा करते हुए वीर गति को प्राप्त कर जाते हैं, उनकी फैमिलीज़ की देखभाल के लिए जो ये फंड चलाया जाता है उसकी इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचे। तो जल्द ही ये अपना mission tiranga कंप्लीट होने वाला है, आप साथ बने रहिए। जो माहौल 15 अगस्त पे होगा वो कहीं आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो अभी चलते हैं, समय ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए समय से पहुंच जाते हैं, क्योंकि आगे पहाड़ी इलाका है, थोड़ा सा मुश्किल भी रास्ता है। जब हमने 5000 किलोमीटर से ज़्यादा का सफ़र तय कर लिया तो ये तो अब कुछ भी नहीं लगता। तो चलते हैं और बढ़ते हैं आगे, आओ। यार कुछ 12 साल पहले यहीं अपनी पहली पोस्टिंग आया था और आज फिर जाने का मौका मिल रहा है। पहले सोचा नहीं था जब जा रहा था यहाँ से कि फिर से मौका मिलेगा। वही फीलिंग आज फिर से आ रही है जो पहली बार आई थी। बहुत अच्छा लग रहा है और हल्की हल्की बारिश भी हो रही है। बस डर ये है कि रास्ता खुला रहे, क्योंकि आगे पहाड़ी इलाका है और फिर जाने में थोड़ी दिक्कत भी हो सकती है, बट देखते हैं आगे चल के। अभी आप नज़ारे देखो, सामने वो पहाड़ी है, वहीं उसके पार हमें जाना है। तो हम कुपवाड़ा पहुंच गए हैं, फिर यहाँ से चौकीबल, फिर आएगी NC पास की पहाड़ी, वो हमें शाम होने से पहले क्रॉस करनी है। उसके बाद ही हम तंगधार पहुंच पाएंगे उस पहाड़ी को क्रॉस करके। तो बस जल्दी ही हमें निकलना है, थोड़ा सा मौसम नासाज हो रहा है, वरना टाइम से हम पहुंच सकते हैं।
यार हम चौकीवल पहुंच गए हैं, यहाँ अभी मैसेज पहुंचा नहीं है तो रुके हुए हैं। जैसे ही परमिशन आ जाएगी आगे बढ़ेंगे। इतना आसान नहीं है <laughs> LOC तक पहुंचना, और अच्छी भी बात है। बट मैं तो तारीफ़ करना चाहूँगा BRO की, इतनी अच्छी रोड्स बनी हुई हैं, मज़ा आ गया पहुंचने में। और बिना बर्फ़ के जो कश्मीर की वादियाँ इतनी खूबसूरत हैं वो देखने को मिल रही हैं, आपको दिखाऊंगा अभी और आगे चल के। अरे यार रास्ता रुका हुआ है, आगे लैंडस्लाइडिंग हो रखी है, कह रहे हैं सुबह तक खुलेगा नहीं, ऐसे तो दिक्कत हो जाएगी, कैसे पहुंचेंगे LOC। इतनी दूर आके मंजिल सामने दिख रही है और हम नहीं जा पाएंगे तो कैसे चलेगा। देखता हूँ कुछ जुगाड़। तो यार जब तक हम वेट कर रहे हैं रास्ता क्लियर होने का, तो मैं आज के टॉप डोनर्स, इतने सारे डोनेशंस आज आ रहे हैं, मैं बहुत खुशी हो रही है देख के। तो आज के टॉप डोनर्स हैं विजय वेमुला, जिन्होंने 25,000 रुपये डोनेट करके हमारे टारगेट को बहुत ज़्यादा करीब लाके खड़ा कर दिया है। Thank you so much Vijay. Thank you Mansi for donating 5,000। Abhimanyu जिन्होंने $100 डोनेट किए। Team 7 wonders जिन्होंने 10,000 रुपीज़ का डोनेशन करके हमारे टारगेट को और करीब लाके खड़ा कर दिया है। And lastly thank you Anshul Chaudhary, my best friend, जिन्होंने 5,000 रुपये डोनेट करके army central welfare fund के लिए 10 लाख रुपए रेज करने का जो टारगेट था वो बहुत करीब आ गया है। ऐसे ही डोनेशंस बनाए रखें आप, मैं फंड रेजर चालू रखूँगा 1-2 दिन और। यार ठंड बढ़ती जा रही है, रास्ता खुलने का नाम नहीं ले रहा है, मुश्किल हो जाएगी तो रात अगर यहाँ रुकना पड़ गया, यहाँ तो रुकने का भी कुछ जुगाड़ नहीं है, गाड़ी में ही रुकना पड़ सकता है। बट यार इतने मंजिल के पास आके समझ नहीं आ रहा क्या करूं, बात करके देखता हूँ और कुछ जुगाड़ निकले तो। यार इतने करीब मंजिल के आके रात को यहाँ गाड़ी में रुकना पड़ रहा है, समझ नहीं आ रहा ये रास्ता कब खुलेगा, कुछ देखना पड़ेगा। और पैदल भी रात को मूवमेंट अलाउड नहीं है, वरना मैं तो पैदल ही निकल जाऊँ। चलो क्या करें यार, देखना पड़ेगा।
तो भाई यार बात ऐसी है, हम यहाँ अब रुक नहीं सकते। सुबह हो गई है, पूरी रात गाड़ी में बिताई है, अब मंजिल सामने है, तो मैंने डिसाइड किया है कि पैदल ही जाऊँगा। रास्ता बहुत लंबा है बट पहुँचना है। 15 अगस्त पे तिरंगा लहराना है तो लहराना है, और आज 15 अगस्त है। इससे पहले सूरज निकले पूरी तरह मैं पहुँच जाऊँगा LOC पे। अभी मैं निकल रहा हूँ पैदल, अब चाहे जितना टाइम लगे, चाहे जितनी एनर्जी लगे। पिछले 30 दिन से जब मैं यहाँ आ सकता हूँ 5000 किलोमीटर कवर करके, बस से, ट्रेन से, गाड़ी से, पैदल, उड़ के, तो मैं पैदल भी आगे जा सकता हूँ। और ये जो जुनून है ये कहीं मरने वाला नहीं है। ये देशभक्ति का जो जुनून है ये मुझे आगे तक लेके जाएगा और मैं जा रहा हूँ। बर्फ़ जैसा पानी है पर अपने को एनर्जी चाहिए, एड्रेनलिन चाहिए। यार थोड़ा सा रेस्ट कर रहा हूँ, सामने गांव दिख रहा है, बस वहीं तक जाना है। थोड़ा सा भी रुक के फिर चलूँगा। चलते हैं। नज़ारा देख लो Kashmir की वादियों का, बिना बर्फ़ के कितनी खूबसूरत लग रही हैं। अपनी मंजिल सामने दिख रही है, बस अभी पहुंच जाऊंगा। हिम्मत नहीं हारनी है, बढ़ते जाना है। घर दिखने लग गए। शॉर्टकट लेना कामयाब रहा।
चाचा तंगदार, हाँ
महंगा 2 किलोमीटर।
आगे 2 किलोमीटर।
हाँ, ये बलि है सर,
आप ये क्या कर रहे हैं, कैसे लेके जाएंगे?
बलि ये मक्की के लिए।
अच्छा चलो, हाँ अच्छा अच्छा चलो,
हाँ, मक्की काट के ना इसको ऐसे खड़ा कर। हाँ।
अपनी मंजिल सामने है, सब बंद पड़ा है अभी। मैं पहुंच गया हूँ LOC के लास्ट गांव तंगधार पे। तो यार 30 दिन की जर्नी आज फाइनली कंप्लीट हो गई हमारी। KanyaKumari से शुरुआत करी थी, पहुंच गए हैं तंगधार जो आखिरी गांव है। सामने LOC है, उसके उधर पाकिस्तान ऑक्यूपाइड Kashmir है, वहां पे भी चलेंगे, तिरंगा उधर ही लहराएंगे और आपको नज़ारा दिखाऊंगा। बहुत ही खुशी वाली फीलिंग आ रही है, मैं आपको बता नहीं सकता कितना अच्छा महसूस हो रहा है। मैंने सपने में नहीं सोचा था कि मैं इतना ज़्यादा डिस्टेंस और इतने कम समय में पूरा 1 रुपये में कर लूँगा। पैसे कमाए रास्ते में और बढ़ते चले गए आगे और फाइनली तंगधार पहुंच गए हैं। KanyaKumari से Kashmir की जर्नी अपनी 30 दिन की कंप्लीट हो गई, चैलेंज कंप्लीट हो गया। अब बस तिरंगा लहराएंगे, सूरज की पहली किरण जैसे ही सामने आई। अभी चलते हैं आगे LOC की तरफ, जल्दी आओ। जैसा मैंने वादा किया था, LOC पे खड़े हैं, तिरंगा हैंडओवर करेंगे आर्मी को।
कि वो नेशनल एंथम के लिए खड़े हो जाएं।
Jain sir, Captain Shashank reporting all the way from Kanyakumari, carrying the flag all the way here to Kashmir LOC, handing over to you. Jai Hind.
So what's next, Captain?
On to the next mission.